जय श्री नामदेव जी महाराज। आज हम दूसरा अध्याय करेंगे, जिसका नाम है नामदेव जी का जन्म। संसार में धर्म के ठेकेदारों ने धार्मिक कट्टरता, जात पात, ऊंच नीच तथा अमीर गरीब का मतभेद उत्पन्न करके एक ज्योति से उत्पन्न सभी सांसारिक प्राणियों में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य व शूद्र जातियों का भ्रम डालकर नीच जाति के लोगों को तंग करना शुरू कर दिया। ब्राह्मण स्वयं को प्रभु का रूप कहने लगे। उनका कहना था कि प्रभु ने भक्ति पूजा करने का अधिकार सिर्फ ब्राह्मण यानी पंडितों को ही दिया है। पंडितों की बुद्धि पर अज्ञानता का ऐसा पर्दा पड़ चुका था कि वे अन्य जाति के लोगों को मंदिर में जाकर पूजा नहीं करने देते थे और कहते थे कि शूद्र जाति के लोगों को प्रभु दर्शन करने नहीं देते, बल्कि उनको समक्ष देखकर क्रोधित होकर श्राप दे देते हैं। ऐसे लोगों का अभिमान मिटाने के लिए प्रभु ने पृथ्वी पर किसी न किसी अवतार या अपने किसी भक्त को अवश्य भेजा है। जैसे कि सर्वज्ञता होते हुए रावण के हृदय में अज्ञानता आ गई और वह अभिमानी होकर अंधकार में फंस गया। स्वयं को ही परमात्मा समझकर अत्याचार करने लग पड़ा। उसका अंत करने के लिए प्रभु ने राम के रूप में अवतार धारण किया और उन्होंने रावण का अंत किया। इसी तरह कंस का जुल्म मिटाने के लिए और कौरवों का अभिमान दूर करने के लिए प्रभु ने कृष्ण के रूप में अवतार धारण किया। हिरण्यकश्यप के पाप और जुल्म को रोकने के लिए भक्त प्रहलाद ने उसके घर पुत्र रूप में जन्म लिया। तो प्रभु ने नृसिंह का रूप धारण कर हिरण्यकश्यप और उसके पापों का अंत किया। इसी तरह जब फिर भारतवर्ष की पवित्र धरती पर ब्राह्मणों ने अन्य नीच जातियों के लोगों को गुलाम बनाकर अत्याचार करना शुरू किया तो उस समय दुखी हृदयों की पुकार प्रभु के द्वार पर प्रवान हुई तथा प्रभु ने अपने भक्तों को मृत्यु लोक में दुखियों को राहत पहुंचाने के लिए भेजा। श्री दामा सेठ व गोणाबाई की प्रार्थना प्रभु के दर प्रवान हुई। उनके घर में कार्तिक पक्ष की एकादशी दिन रविवार को सूर्य उदय के समय शालिवाहन संवत ग्यारह सौ बानवे, विक्रमी संवत तेरह सौ सत्ताईस तथा छब्बीस अक्टूबर बारह सौ सत्तर ईस्वी को भक्त श्री नामदेव जी ने जन्म लिया। ज्योतिषियों के ने बालक को ईश्वर का रूप बताया और उनके ही कहने पर उस बालक का नाम नामदेव रखा गया। दामासेठ के घर का आंगन खुशियों से भरपूर था। संबंधियों और गांव निवासियों ने दामासेठ व गोणाबाई को बहुत बहुत बधाई दी। आज का दूसरा अध्याय यहीं समाप्त होता है। जय श्री नाम।